हेलो स्टूडन वल्कम दूमार यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सिस ग्रूप तो स्टूडन आज में डिसक्स करेंगे क्लास नाइन में चाप्र टू पॉल्नोमिल का स्पोर्ट मतीरियल कोशन नमें 16 में दे रखा है 1 upon 16 P square minus का Q equal है P upon 4 minus 11 bracket P upon 4 plus 11 तो बताओ Q की value क्या होगी हमें जो given condition पहले हम उसको mention करते है P square upon 16 minus का Q equal है P upon 4 minus 11 and P upon 4 plus 11 तो यहाँ पर मेरी identity लग रही है देखो एक बार negative में है एक बार positive में है तो rule लग जाएगा A square minus B square का यह मारा formula होता है इसे मैं आजटीज रखा तो A के जगा में दे रखा P by 4 तो हमें लखा P by 4 का square क्योंकि हमें A square दे रखा तो A के जगा P by 4 है B B के जगा 11 है 11 का square P square upon 16 minus का Q P को P से गुना किया P square upon 16 11 को 11 से multiply करेंगे 121 अब देखो यह plus का है यह दरख minus का हो जाएगा cancel होगे minus का Q is equal to minus का 121 minus से minus cancel हुआ क्योंकि value कितने आगी 121 option हो जाएगा मेरा यहाँ पे C और इसी के साथ मेरा question number 16 यहाँ पे complete होता है अब हम डिसकस करें question number 17 तो student question number 17 हमें दे रखा है 3X is equal to A plus B plus C equal है sorry अगर equal हो 3X के तो बताओ X minus A का Q X minus B का Q X minus A का Q minus 3 X minus A bracket X minus A X minus B bracket X minus C bracket तो इन तीनों चार option दे रखें चार में से कौन इसका answer होगा ठीक है हमारे जो सवाल है पहले में उसी mention कर देता हूँ X minus A का Q X minus B का Q X minus C का Q minus में 3 X minus में A X minus में B and X minus में C देखो यह मेरा पूरा का पूरा एक फॉर्मला बन दा है कौन सा फॉर्मला देखो X भी यूज हो चुका है ABC भी यूज हो चुका है तो मैं इसको फॉर्मले को P Q R की फॉर्मले लिख रहा हूँ यानि P का Q Q का Q R का Q minus में 3 P into Q into में R यह मेरा पूरा फॉर्मला है P की जगा में को देखो रख रहा है X minus A Q की जगा X minus B R की जगा X minus C 3 का 3 P की जगा X minus A Q की जगा X minus B R की जगा X minus C अगर मैं यह प्रूफ कर देता हूँ कि P plus Q plus R इनकी value अगर तीनों को सम करने पर 0 आता है तो इस पूरे formula की value क्या हो जाती है 0 लेकिन यह statement fulfill होनी चाहिए कि तीनों का सम 0 की equal आएगा तो इस पूरे formula का answer क्या हो जायागा 0 की equal आजाएगा अगर यह condition में ती fulfill होती है तो इसे check करने के लिए मैं इसको check करता हूँ देखो P, P की value में कितनी given है P की value given है X minus में A Q, Q की value X minus में B R की value हमें given है X minus में C clear है तो हमें P, Q, R कसम कितना होना चाहिए 0, P की value कितनी है X minus A Q की value X minus में B और R की value X minus में C और किसके पुरान है 0 की देखो 1x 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 कितना हुआ 3x minus का a minus का b minus का c is equal to 0 अब मैंने इन तीनों में से देखो minus का मना रहा minus का मन निकाला तो अंदर वालों किसा है minus है तो plus minus है तो plus minus है तो plus equal to 0 3x हमें a plus b plus c की value question में given है कितनी है 3x अब 3x में से 3x minus कितना है 0 तो यानि कि मेरी left hand side, right hand side के equal आ रही है तीनों का समझीर हो रहा है तो यानि कि जो formula है मेरा पूरा formula equal हो का 0 के तो यानि कि जो पूरे formula की value होगी मेरी वो क्या होगी 0 तो मेरा option हो जागा यहां पर b और इसे के साथ मेरा question number 17 यहां पर complete होता है उमीद करता हूँ student आपको question समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें, share करें, comment करें और इस चैनल को जरूर subscribe कर लें मिल तक लिए वीडियो में, okay bye bye thank you